हेलो दोस्तों, welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक healthy natural hair dye plus oil, जो कि आपके बालों को 100% फ़ायदा पहुंचाएगी। साथ ही सर्दियों में हम जो प्रॉब्लम्स फेस करते हैं अपने बालों को लेकर के, वो आपको नहीं होगी। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको लोहे का एक बर्तन लेना है और इसमें ऐड करना है 7 से 8 तेज पत्ते। तेज पत्ते यानी कि बे लीफ, इनमें प्रॉपर्टीज़ होती है एंटी फंगल और एंटीसेप्टिक। बालों में हेयर ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है, डैंड्रफ को दूर कर देती है। सर्दियों में हम सबसे ज़्यादा फेस करते हैं बालों में बार बार डैंड्रफ हो जाता है या स्कैल्प हमारे ड्राई हो जाते हैं, तो तेज पत्ते का जो नेचुरल ऑयल है वो आपके बालों में नमी को इंक्रीज़ करता है, एक संतुलन बनाए रखता है स्कैल्प में, जिससे कि बाल ड्राई नहीं होते हैं। साथ ही बहुत तेज़ी से हेयर ग्रोथ को बूस्टअप करता है। एंटीसेप्टिक और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज़ होने की वजह से अगर बालों में पपड़ी या फिर बहुत ज़्यादा खुजली की समस्या है सर्दियों में ख़ास तौर पे, तो वो आपको नहीं होगी अगर आप तेज पत्ते का इस्तेमाल अपने बालों के लिए करते हैं। इसके अलावा तेज पत्ते में भरपूर मात्रा में न्यूट्रिशंस भी होते हैं जो कि स्कैल्प को, ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे तेज पत्ते के जो कलर हैं वो चेंज हो गए हैं, तो हम इन्हें साइड में निकाल के अलग रख लेंगे। और यहाँ पे गैस के फ्लेम को आपको बंद कर देना है, क्योंकि हमारी कढ़ाई इतनी गर्म है कि इसमें हम कोई भी पाउडर रोस्ट करेंगे अच्छे से हो जाएंगे। तो 2 चम्मच यहाँ पे मैंने आंवला पाउडर लिया है और इससे भी हम अच्छे से भून लेंगे और बिल्कुल ये ब्लैक हो जाए, चारकोल में तब्दील हो जाए, तो आपको यहाँ पे इसे निकाल लेना है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने गैस के फ्लेम को यहाँ पे बंद कर दिया है पूरी तरीके से और हमारा अच्छे से यहाँ पे जो आंवला है वो भी भून जाएगा। आंवले में तो आप सभी जानते हैं vitamin C, vitamin E, iron भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हमारे हेयर के लिए, सफ़ेद बालों की समस्या को दूर करने के लिए जड़ से नेचुरली बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो अभी आपको क्या करना है, इन सबको निकाल लेना है एक मिक्सिंग बॉल में। तो मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बॉल में निकाल लिया है। अब आपको इसे अच्छे से ग्राइंड करके पीस लेना है। पीसने के बाद इसे आपको स्ट्रेन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे इसे एक अनदर बॉल में अच्छे से इसे स्ट्रेन कर लूँगी ताकि हमें बिल्कुल बारीक पाउडर मिले और जो मोटे दाने हैं, कण हैं, वो बिल्कुल निकल के अलग हो जाएं। तो अच्छे से यहाँ पे स्ट्रेन करने के बाद हमें यहाँ पे बिल्कुल महीन जो हमारा पाउडर है वो देखिए मिल गया है। तकरीबन 2.5 चम्मच के करीब ये पाउडर हमें यहाँ पे मिला है। तो इसको हमें प्रिपेयर कैसे करना है उसके लिए आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पर मैं एक अनदर बोल लूँगी जिसमें इन पाउडर को हम निकाल के अलग करेंगे। तो एक चम्मच करीब मैंने यहाँ पे एक बोल में इस पाउडर को ट्रांसफ़र कर लिया है। तो सबसे पहले जो ये पाउडर है इसमें हम क्या ऐड करेंगे, तो आपको इस पाउडर में ऐड करना है aloevera जेल। तो aloevera जेल आप प्लांट बेस भी ले सकते हैं और मार्केट का भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे पतंजलि का यूज़ कर रही हूँ aloevera जेल, जो कि ईज़िली हर जगह मिल ही जाता है। तो आपको तकरीबन दो चम्मच के करीब aloevera जेल को लेना है। aloevera जेल में भी विटामिन की बहुत मात्रा होती है, विटामिन ई की। साथ ही ये मल्टी टैलेंटेड है एक तरीके से कि इसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदे आपको बालों से जुड़ी जो समस्याएं होती हैं उनको दूर करने के लिए देखने को मिलती हैं। एक सिंगल aloevera इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है आपके बालों के लिए कि वो आपके बालों की चमक को भी बढ़ा सकता है, बालों की ग्रोथ को बढ़ा सकता है, बालों को सीधा बना सकता है, बालों को हेल्दी कर सकता है, स्ट्रॉन्ग कर सकता है, सफ़ेद बालों को ख़त्म कर सकता है। तो बहुत ज़्यादा गुण पाए जाते हैं aloevera में। तो सेकंड जो पाउडर है इसको हम यहाँ पे aloevera मैंने यहाँ पे ऐड करके मिक्स करके रख लिया ताकि वो अच्छे से थोड़ा सेट हो जाए। अब इसमें आपको जो दूसरा पाउडर है बोल का, उसमें ऐड करना है तीन चम्मच सरसों का तेल। आप चाहें तो तिल का तेल भी ले सकते हैं या तिल और सरसों को मिक्स करके भी ले सकते हैं। क्योंकि ठंडियां हैं और सरसों का तेल होता है गर्म, क्योंकि उसमें omega, iron, vitamin, calcium, potassium भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और हमारे बालों के लिए हेल्दी भी है सरसों का तेल इस्तेमाल करना। तासीर में गर्म होता है जो कि ठंडियों में ज़रूरी है हमारे स्कैल्प के लिए। तो आपको इसे अच्छे से यहाँ पे क्या करना है, मिक्स कर लेना है ताकि पाउडर और जो ऑयल है वो एक सार हो जाएं, अलग-अलग ना रहें। तो देखिए मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब आपको इसको लगाना कैसे है वो यहाँ पे देख लेते हैं। सो, सबसे पहले aloevera पैक को आपको अपने बालों में लगाना है। इस चीज़ का ध्यान रखें कि आपके बाल गंदे नहीं होने चाहिए, साफ़ सुथरे बालों में आपको इसे लगाना है, स्कैल्प में लगाना है, पूरे ऑल ओवर बालों में लगा के एक घंटे के लिए छोड़ें, then wash कर लें नॉर्मल पानी से। तो पहला जो पैक है वो है aloevera का, जो कि आपको अपने बालों में लगाना है। इसके बाद आपको इवनिंग में क्या करना है, इवनिंग में आपको ऑयलिंग करनी है इसी पाउडर के पैक से, यानी कि इस पाउडर से बने हुए ऑयल को आपको अपने बालों में लगाना है, स्कैल्प में लगाना है, रूट में मसाज करनी है और ओवरनाइट के लिए इसे लगा करके छोड़ देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग किसी भी हर्बल या फिर माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लेना है। तो ऐसे इस तरीके से आपको इन पाउडर का इस्तेमाल करना है। पहला आपको लगाना है aloevera के साथ इसे, एक घंटे के लिए छोड़ें और रात में सोने से पहले इस पाउडर को आपको तेल के साथ लगाना है ऐसे। तो ये दोनों ही जो आप मेथड करेंगे दोस्तों, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। मेल फीमेल बच्चे कोई भी इस्तेमाल कर सकता है क्योंकि नेचुरल है और साथ ही सर्दियों में बालों में जितनी भी समस्याएं आप फेस करते हैं वो समस्याएं आपको बिल्कुल भी नहीं होंगी। इस तरीके से तेज पत्ते का इस्तेमाल ज़रूर करें, बहुत ही ज़्यादा आपको यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है। तो I hope दोस्तों ये छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, रेमेडी को शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।